Hello everyone, welcome back to my channel trishaan &mom vlog। तो फाइनली हम लोग पहुंच गए हैं टाटा और अभी बस गाड़ी का वेट कर रहे थे, उसके बाद जाएंगे घर। और इतने दिनों से घर बंद पड़ा था तो पता नहीं घर का क्या हाल होगा, आप लोगों के साथ शेयर करूंगी और आगे वीडियो में बने रहिए। और मेरे घर का हाल कुछ इस तरह का हो रखा है क्योंकि बारिश का ना पानी खिड़की से अंदर आ जाता था, तो उस वजह से सारा सामान एक जगह ऐसे इकट्ठा किया हुआ था। किचन सब अच्छा था, पर सबसे पहले ना मैं बेड सेट की ताकि बाबू अच्छे से बैठ सके। हस्बैंड ड्यूटी जा चुके हैं तो अब मुझे और बाबू को ही रहना था, तो मैं पूरा घर अच्छे से क्लीन कर रही थी। एक साइड बेड ठीक करने के बाद सारा सामान जो है साइड में लगा दी हूँ और उसके बाद एक एक करके चीज़ें जगह पे रखती जाऊँगी तो सुंदर और साफ़ हो जाएगा। और यहाँ पे कर रही हूँ गर्म पानी क्योंकि बाबू को बहुत ज़्यादा खांसी हो रहा है। खांसी है ना, इसलिए गर्म पानी, ठीक है, पी लो।
मम्मी।
हम्म, गिर जाएगा बेटा बेड पे पानी। और यहाँ पे चल रहा है माँ बेटी की थोड़ी सी मस्ती क्योंकि घर से आया है बाबू तो हो जाता है ना, उसको सबका याद आ रहा था। तो गर्म पानी पीने के बाद थोड़ा सा खेल रहा है और मैं लग जाऊँगी घर साफ़ करने में। और लगभग दो ढाई घंटे लग गए, मेरा घर कुछ इस तरह से साफ़ हो गया। और काम तो लगा ही रहेगा, लेकिन जितना एकदम ज़रूरी सा था ना वो सब चीज़ें मैं जगह पे रख दी हूँ। बाबू को टीवी लगा दी थी, वो टीवी देख रहा था और चीज़ें थोड़ा बहुत ऐसे ही एडजस्ट करके रखती हूँ। दोपहर के खाने का टाइम हो रहा था, हस्बैंड नाश्ता भी नहीं किए थे, ड्यूटी चले गए थे, तो बनाई थी दाल चढ़ा दी हूँ। और इधर बाबू को मैगी का पैकेट दिख गया था तो फिर ज़िद करने लगा, तो उसके लिए मैगी बनाऊँगी। गैस पे गर्म पानी होने के लिए चढ़ाई हूँ, तो उसी से आधा पानी मैं निकाल के बॉटल में डाल दूँगी ताकि जब भी पीने को मांगे तो गर्म पानी ही मैं उसे दे पाऊँ तुरंत। और देखिए उसके बाद मैं मैगी बना दूँगी। ज़्यादातर मैगी मैं किट्टू को नहीं खिलाती हूँ, पर वही है घर में था रखा हुआ, हस्बैंड लाए होंगे तो उसको दिख गया, तो बस उसको खाना है तो ज़्यादा ज़िद करता है तो फिर मैं बना देती हूँ और अभी लंच बनने में टाइम लगता है क्योंकि अभी दाल हुआ, फिर कुछ सब्ज़ी लेके आते और फिर चावल बनता है इस वजह से। तो सिंपल जो एकदम पानी वाली मैगी होती है ना, वही उसको खाना पसंद है और वही खाता है। मैगी मसाला डाल देती हूँ और बस मुश्किल से पाँच मिनट में उसकी मैगी जो है बनके तैयार हो जाती है। तो गैस का फ्लेम करूँगी ऑफ़ और चलती हूँ बाबू को दे देती हूँ और ख़ुद से ही खिलाने की कोशिश करूँगी। अगर खा लेगा तो ठीक है, नहीं तो फिर वो अपने आप खाएगा। थोड़ा सा गंदा कर देता है, इसलिए मैं सोचती हूँ कि मैं खुद ही खिला दूँ। और दाल बनने वाला है और दाल बन गया, उसके बाद मैं दोबारा गैस पे चावल चढ़ा दी थी, तब तक हस्बैंड आ जाएँगे सब्ज़ी लेकर के, उसके बाद बनाऊँगी सब्ज़ी। तो देखिए किट्टू एकदम खुश हो गया। और ऐसे दो चोटी बांधी हूँ ना, उसकी प्यारी प्यारी मीठी मीठी बातें, बड़ा मज़ा आता है सुनने में, इतना गोल गोल सा बातें करता है ना एकदम। तो नीचे ही बैठा दी हूँ कारपेट पे और दाल बन गया है, अब चावल चढ़ा दी हूँ। और सब्ज़ी में लेके आए हैं बैगन, आलू, प्याज, लाल मिर्च सॉरी हरी मिर्च और टमाटर। तो बैगन आलू बैगन की सब्ज़ी बना लूँगी। कढ़ाई गर्म हो गया था, उसमें डालूँगी सरसों का तेल। और हींग डाली हूँ और प्याज और हरी मिर्च कट करके डाल दूँगी। प्याज और हरी मिर्च जब अच्छे से फ्राई हो जाएगा, उसके बाद आलू और बैगन जो मैंने कट किया था उसमें ऐड कर दूँगी। और देखिए इस तरह से डाल दूँगी और उसके बाद चलाने के बाद खाना लगभग बन जाएगा। फिर थोड़ा रेस्ट करूँगी क्योंकि इतना घर साफ़ वाफ करने के बाद थोड़ा थकान हो जाता है। किचन को एकदम डीप क्लीन करूँगी एक दो दिनों में। अभी फ़िलहाल साफ़ है क्योंकि मेरे हस्बैंड आए हुए थे, वो मुझे फिर लेने के लिए बाद में गए थे। तो कुछ दिन की बात थी तो वही थोड़ा बहुत ही गंदा था, ज़्यादा गंदा था नहीं। और एक साइड फिर कढ़ाई में दाल छौंकूँगी प्याज और हरी मिर्च लहसुन से। तो बस हमारा जो है दाल भी तड़के वाला तैयार हो जाएगा, आलू बैंगन की सब्ज़ी और चावल। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।